Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में महासागरीय निक्षेप के बारे में जानेंगे कि ये क्या होते हैं और ये किस तरह से होते हैं और ये कितने प्रकार के होते हैं। सो let us start. महासागरों के निचले तल पर इकट्ठा होने वाले सभी पदार्थों को महासागरीय निक्षेप कहा जाता है। वास्तव में समुद्रों का नितल जैविक और अजैविक स्रोतों से प्राप्त अवसादों के हजारों सैकड़ों मीटर मोटी परतों से ढका हुआ होता है। इन निक्षेपों का बहुत बड़ा भाग स्थल खंडों से प्राप्त होता है। स्थल से प्राप्त होने वाले अवसादों को समुद्र तल तक लाने का कार्य नदियाँ, पवन, हिमानी तथा लहरों द्वारा होता है। लेकिन इन सभी में सबसे अधिक और सबसे महत्वपूर्ण योगदान नदियों का होता है, जिनसे बहुत सारे अवसाद अधिक मात्रा में समुद्र के निचली तल तक पहुँचते हैं। महासागरीय निक्षेपों का कुछ भाग समुद्री जीवों तथा वनस्पतियों के अवशेषों से प्राप्त होता है और ज्वालामुखियों के उद्गारों से भी महासागरीय निक्षेपों का निर्माण होता है। महासागरीय निक्षेपों के अवसाद विभिन्न प्रकार के स्रोतों से प्राप्त होते हैं, लेकिन इन्हें मुख्यतः छह भागों में विभाजित किया गया है। पहला स्थलजात निक्षेप, दूसरा ज्वालामुखी निक्षेप, तीसरा गंभीर महासागरीय निक्षेप, जिन्हें गहरे महासागरीय निक्षेप भी कहते हैं, चौथा अजैविक अवक्षेप, पांचवा समुद्री जल में होने वाले रासायनिक परिवर्तन से उत्पन्न पदार्थों के निक्षेप और छठवां पृथ्वी के बाहर से प्राप्त पदार्थों का निक्षेप। स्थलजात निक्षेप वे निक्षेप होते हैं जो स्थल खंडों के ऊपर पाई जाने वाली आग्नेय तथा अवसादी शैलों के विखंडन तथा वियोजन से प्राप्त मलबे को नदियां बहाकर समुद्रों के ढाल तक ले जाती हैं, जिससे इन अवसादों के छोटे-छोटे टुकड़े बन जाते हैं और ये टुकड़े समुद्री तलों तक पहुंच जाते हैं। ये टुकड़े जितने ही बारीक होंगे, समुद्र तल तक पहुंचने में इन्हें उतनी ही आसानी होगी और ये उतनी ही गहराई तक पहुंचेंगे। इन अवसादी खनिजों में क्वार्ट्ज, अभ्रक, पायराक्सीन, एम्फीबोल और अन्य भारी खनिज पाए जाते हैं। दूसरा है ज्वालामुखी निक्षेप। ज्वालामुखी उद्गार से निकले हुए पदार्थ भी महासागरीय निक्षेपों में पाए जाते हैं। महाद्वीपों पर जब ज्वालामुखी का उद्गार होता है तो उनसे निकले हुए लावा, राख और भी अनेक पदार्थ वहाँ पे जमा हो जाते हैं।
और जब इनका नदियों द्वारा अपक्षय और अपरदन होता है तो ये नदियों के द्वारा समुद्र में पहुंच जाते हैं। तीसरा है गहरे महासागरीय निक्षेप। इसमें समुद्री जीवों तथा वनस्पतियों के कवक तथा खोलों के अवशेष गहरे समुद्र में निक्षेपित होकर पहुंचते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, कार्बनिक और अकार्बनिक। कार्बनिक में वे पदार्थ आते हैं जिसमें जीवों के कंकाल होते हैं, जिसमें कैल्शियम कार्बोनेट की मात्रा अत्यधिक होती है और ये धीरे धीरे समुद्र के निचले तल में जाकर इकट्ठा हो जाते हैं। और अकार्बनिक में ये ज्वालामुखी से निकले लाल मिट्टी के रूप में होते हैं, जो लाल मिट्टी के मुख्य घटक सिलिकॉन और एल्यूमीनियम डाइऑक्साइड हैं। ये लाल मिट्टी समुद्र तल के 38 परसेंट भाग को कवर करती है। अब जानते हैं अजैविक अपक्षेप को। जब किसी पदार्थ के घुलने की प्रक्रिया अधिक हो जाती है तब अजैविक अवक्षेपों का निर्माण होता है। इसमें अनेक रासायनिक प्रक्रिया के द्वारा समुद्र में ऐसे अवक्षेप बनते रहते हैं, जैसे समुद्र या लैगून में वाष्पीकरण की मात्रा अधिक होने से अवक्षेपों का निर्माण होता है। पांचवा है रासायनिक परिवर्तन से उत्पन्न पदार्थों के निक्षेप। इस वर्ग में उन पदार्थों को सम्मिलित किया गया है जिनकी उत्पत्ति समुद्र के जल तथा ठोस कणों के पारस्परिक क्रिया से हुई है। इन रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप उत्पन्न पदार्थों में ग्लाइकोनाइड, फेल्डस्पा, फास्फोराइट तथा मृत्तिका खनिज आदि अवशेष आते हैं। और अंतिम है पृथ्वी के बाहर से प्राप्त पदार्थों का निक्षेप। इसमें अंतरिक्ष से पृथ्वी पर लगातार उल्काओं की वर्षा होती रहती है। जब समुद्र की सतह पर उल्का पिंड गिरते हैं तब धीरे धीरे समुद्र के तल में जाकर जमा हो जाते हैं, लेकिन उल्का से प्राप्त अवसादों की मात्रा बहुत कम होती है। इसमें काले रंग वाले छोटे छोटे चुंबकीय गोल कण तथा भूरे रंग वाले रवेदार गोल कण मिलते हैं। काले गोल कणों का निर्माण लौह तत्वों से होता है और भूरे कणों का निर्माण कोंड्राइट तथा सिलिकॉन से होता है। इनमें धातुओं जैसी चमक पाई जाती है। इस टॉपिक से जुड़ी और भी कई सारी बातें हम अगले वीडियो में जानेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब एंड कमेंट।